दोस्तों, Bangladesh के अंदर लोग वापस से सड़कों पर आ चुके हैं। पहले प्रधानमंत्री को हटाने की मांग और अब राष्ट्रपति को हटाने की मांग। मतलब ये सामने आ रहा है कि उन्होंने संविधान को केवल और केवल एक किताब समझ लिया है। भारत के अंदर आप देखिए कि हम लोग कॉन्स्टिट्यूशन को कितना आगे रखते हैं। जब भी कॉन्स्टिट्यूशन की बारी आती है, संविधान की जब बात होती है, तो हम लोग हमेशा संविधान की बात को मानते हैं और उसमें लिखे हुए जितने भी आर्टिकल्स हैं उनका सहारा लेते हुए हम लोग डिसीजन लेते हैं। लेकिन Bangladesh के अंदर ऐसा नहीं है। Bangladesh के अंदर पहले प्रधानमंत्री को हटाने की मांग की गई थी और प्रधानमंत्री 5 अगस्त 2024 को वहाँ से भागकर भारत में आ चुकी हैं। लेकिन अब राष्ट्रपति को हटाने की मांग चल रही है। मोहम्मद शहाबुद्दीन जो कि पहले आर्मी के चीफ रह चुके थे, अब उनको हटाने की मांग चल रही है और ये कहा जा रहा है कि कुछ दिनों के अंदर ही उनको इस्तीफा देना पड़ेगा गुरुवार तक, नहीं तो हम लोग उनके भवन के अंदर वापस से, जैसे Sheikh Hasina के घर में वो घुस गए थे, वैसे ही वापस से एंट्री जो है वो ली जाएगी। लेकिन कारण क्या है? सबसे बड़ा कारण यह है कि Sheikh Hasina ने रेजिग्नेशन दिया कि नहीं दिया। बिना त्याग पत्र के प्रधानमंत्री को पद से हटा हुआ माना जाए या नहीं माना जाए, और अगर नहीं माना जाए, रेजिग्नेशन नहीं दिया गया है, तो फिर नए प्रधानमंत्री की अपॉइंटमेंट कैसे हो सकती है? क्या ये कोई संविधान का उल्लंघन है कि नहीं है? ये तमाम बातें आज पाकिस्तान के अंदर, Bangladesh के अंदर चल रही है, माफ कीजिएगा। तो राष्ट्रपति के ऊपर आखिरकार ये सवाल निशान क्यों है? कुछ तो कहा होगा राष्ट्रपति ने। चलिए बात करते हैं हम लोग यहां पर। How Sheikh Hasina missing resignation letter has sparked fresh tension in Bangladesh. Bangladesh के अंदर एक नई टेंशन जो है वो अभी रिसेंटली हम लोग देखने को वहां पर मिल रही है। Everybody light Bangladesh plot thickness amid mystery over Sheikh Hasina resignation. Sheikh Hasina का जो रेजिग्नेशन है उसके ऊपर एक mystery बनी हुई है कि आखिरकार उन्होंने रेजिग्नेशन दिया या नहीं दिया। Bangladesh के अंदर जो आवामी लीग है, इसकी स्टूडेंट्स विंग है, उस पार्टी को रिसेंटली Sheikh Hasina की जो पार्टी है उसको एंटी टेरर लॉ के तहत उसको बैन कर दिया गया है Bangladesh के अंदर। देखिए एक्चुअली में होता क्या है, इसको ही हम लोग पॉलिटिक्स कहते हैं। जब भी किसी भी इंसान के बुरे दिन आते हैं तो उससे जुड़े हुए जितने भी लोग हैं उनके भी बुरे दिन आते हैं। इसलिए Sheikh Hasina की जो स्टूडेंट विंग की पार्टी थी उसको भी Bangladesh के अंदर बैन कर दिया गया है। आप लोग हमारे 100 डेज के हार्ड चैलेंज को जरूर ज्वाइन कीजिए। ये लाइफ चेंजिंग कोर्स है, ऐसे कोर्स बहुत कम देखने को मिलते हैं और जिस समय ऐसे कोर्स हमारे सामने आते हैं तो हमको इनको जरूर ज्वाइन कर लेना चाहिए। हमारे 100 डेज के हार्ड चैलेंज के अंदर डेली 9 पीएम पर लाइव क्लास लगती है, जिसमें हम लोग एडवांस टेक्निक को सीखते हैं कि आखिरकार हम लोग पोर्नोग्राफी से कैसे बाहर निकल सकते हैं।
आपके दिमाग के अंदर इनोवेटिव आइडियाज़ नहीं आ पाते हैं। आप शिकायत करते हैं कि यार मैं ज़िंदगी के अंदर आगे नहीं निकल पा रहा हूँ। आप ये शिकायत करते हैं कि आखिरकार कंसंट्रेशन और फोकस कैसे बन पाएगा? तो आप हमारे हंड्रेड डेज़ के चैलेंज को एक्सेप्ट कीजिए। इसको करने के बाद आपको वाकई में लाइफ के अंदर इंप्रूवमेंट दिखाई देगा। चैलेंज कूपन कोड आप लोग को यूज़ करना है। आप लोग हमारे 10,000 एमसीक्यू बैच के साथ में भी जुड़ सकते हैं। हिस्ट्री पॉलिटी ज्योग्राफी इकोनॉमी तमाम सब्जेक्ट हम लोग कर रहे हैं। इसकी भी लाइव क्लास डेली होती है। आप लोग ज़रूर ज्वाइन कीजिए। चलिए यहाँ पर बात कर रहे हैं मोहम्मद शहाबुद्दीन की जो कि पहले आर्मी चीफ रह चुके हैं और पाकिस्तान Bangladesh इन देशों की कहानी यह होती है कि यहाँ पर आर्मी ज़्यादा हावी रहती है डेमोक्रेसी के ऊपर। आप पाकिस्तान के अंदर देख लीजिए कि किस तरीके से आर्मी चीफ हमेशा लोकतंत्र को या फिर वहाँ पर जो प्रधानमंत्री जैसे इमरान खान थे तो इमरान खान को कितना इंफ्लुएंस करके रखा था उन्होंने। वैसे आज Bangladesh के अंदर भी है तो Bangladesh के राष्ट्रपति एक्स आर्मी चीफ रह चुके हैं। शहाबुद्दीन ने लेटेस्ट एक रिमार्क दिया था और उनका रिमार्क स्पार्क की तरह से बहुत तेज गति से फैल रहा है। उनका रिमार्क यह था कि बेसिकली Sheikh Hasina ने कोई भी रेजिग्नेशन नहीं दिया है तो अभी भी वो Bangladesh की प्रधानमंत्री है। जी हाँ, Bangladesh की प्रधानमंत्री अभी भी Sheikh Hasina है, क्योंकि उन्होंने रेजिग्नेशन नहीं दिया है। क्या यह बात उनकी सही है? देखिए, बात तो बिल्कुल सही है, कोई गलत नहीं है इस बात के अंदर। तो शहाबुद्दीन ने यह कहा था कि हो सकता है कि उस समय उनको समय नहीं मिला हो। तो मैंने बस सुना था, सुना कि Sheikh Hasina ने प्रधानमंत्री के पद से इस्तीफा दे दिया है, लेकिन मेरे पास उनके इस्तीफे से जुड़ा कोई भी सबूत नहीं है। मैंने कई बार उनसे इस्तीफा लेने की कोशिश की, लेकिन शायद इसके लिए उनके पास समय ही नहीं था। तो बात तो बिल्कुल सही है कि रेजिग्नेशन तो नहीं दिया गया है, केवल सुनी सुनाई बातों पर यह चल रहा है कि Sheikh Hasina ने प्रधानमंत्री के पद से इस्तीफा दे दिया है, लेकिन कहीं पर रेजिग्नेशन letter नहीं दिखाई दे रहा है। हम लोग बात करें Bangladesh की कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में तो Bangladesh का जो कॉन्स्टिट्यूशन उसका नाम है the constitution of the people's republic of Bangladesh. इसका पार्ट फोर्थ है, जिसमें the executive का ज़िक्र किया गया है, उसका चैप्टर सेकंड है, जिसमें लिखा गया है the prime minister and the cabinet. इसका सेक्शन 57 है, इसका सब सेक्शन वन जो है उसमें लिखा हुआ है the office of prime minister shall become vacant अगर if he resigns from office at any time by placing his resignation in the hands of president. अगर मान लीजिए कि वो किसी भी समय प्रधानमंत्री अपना रेजिग्नेशन राष्ट्रपति को देती हैं तो उसके बाद में ही प्रधानमंत्री का पद खाली होता है और उसके बाद में ही पार्लियामेंट जो है वो नए प्रधानमंत्री के लिए प्रोसेस शुरू करती है। लेकिन Bangladesh के अंदर ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। तो हम लोग यहाँ पर एक बात पर तो आ सकते हैं कि वाकई में ये बात तो सही है कि Bangladesh की प्रधानमंत्री अभी भी Sheikh Hasina ही है, चाहे वो भारत के अंदर ही क्यों ना रह रही हो।
आप लोग को पता होगा कि Sheikh Hasina 5 अगस्त 2024 को अपनी बहन रेहाना के साथ में भारत के अंदर हिंडन एयरबेस पर उतरी थी और Bangladesh के जो प्रधानमंत्री है उन्होंने भारत के अंदर शरण ली थी। भारत ने भी कहा था कि ठीक है, हम शरण देते हैं क्योंकि आज हमारे लिए नई बात नहीं है। 1979 के आसपास भी उस समय भी Sheikh Hasina को भारत के अंदर शरण दी गई थी और वो लगभग चार से पाँच साल भारत के अंदर रहकर गई थी। उसके बाद में वो Bangladesh के अंदर आवामी लीग पार्टी को ज्वाइन करती है, तो हमारे लिए कोई नई बात नहीं थी। हमने पहले भी जो है Bangladesh की मदद की है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं तस्लीमा नसरीन, जो कि Bangladesh की एक जर्नलिस्ट है, उन्होंने कहा है everybody in Bangladesh lied, army chief said Hasina resign. मतलब आर्मी चीफ ने कहा है कि हसीना ने रिजाइन कर दिया है, प्रेसिडेंट कह रहे हैं हसीना ने रिजाइन कर दिया है, यूनुस कह रहे हैं कि हसीना ने रिजाइन कर दिया है, but nobody has seen the resignation letter. किसी ने भी रेजिग्नेशन letter देखा ही नहीं है। सब एक दूसरे के फॉलोअर बने हुए कि हाँ Sheikh Hasina रिजाइन कर दिया, लेकिन letter किसी के पास में नहीं है, एविडेंस किसी के पास में नहीं है। Resignation letter is like a god, everybody says it is there but nobody can show and prove it is there. सब कहते हैं कि बेसिकली Sheikh Hasina ने रिजाइन दे दिया, लेकिन letter कहाँ पर है? तो letter की जब बात आती है, एविडेंस की बात आती है, तो सब पीछे हट जाते हैं। ठीक है, तो शहाबुद्दीन ने लेटेस्ट ये क्लेम किया कि नो एविडेंस ऑफ रेजिग्नेशन, कोई भी एविडेंस नहीं है, और इसीलिए Sheikh Hasina आज भी Bangladesh की प्रधानमंत्री हैं। ये बात जब Bangladesh के लोगों ने सुनी तो वो सड़कों पर आ गए कि अब तो राष्ट्रपति को ही वहाँ से हटाना पड़ेगा। राष्ट्रपति Sheikh Hasina का पक्ष ले रहे हैं, इसलिए हमको राष्ट्रपति को हटाना पड़ेगा। ये क्या चल रहा है Bangladesh के अंदर? ये सब यूएसए का करा धरा है। यूएसए ने जिस समय Bangladesh को यह कहा था कि हमें वो आइलैंड चाहिए, Bangladesh ने इनकार किया, यूएसए के ईगो का हर्ट हुआ और यूएसए ने यह सोच लिया था कि हम अपनी पपेट को Bangladesh के अंदर तैनात करेंगे, क्योंकि अभी जो प्रधानमंत्री हैं उनको बांग्ला यूएसए नहीं कहीं ना कहीं रिकॉग्नाइज किया है। ठीक है, ब्रह्मा चैलई ये बेसिकली एक पत्रकार है, जर्नलिस्ट है, लेकिन भारत के बारे में जानकारी रखते हैं। The military packed Hasina off to India without she resigning, resigning as PM. Now Bangladesh President Shahabuddin admission that maybe she did not get the time, मतलब वो कह रहे हैं शहाबुद्दीन के लिए कि उनके पास में टाइम नहीं था to resign has set off a political fire storm as it shows that the military installed interim regime. तो बेसिकली ये कह रहे हैं कि उस समय जो पॉलिटिकल फायर स्टॉर्म चल रहा था, लोगों का प्रदर्शन हो रहा था, उस समय उनके पास में समय नहीं था, इसलिए वो बिना रिजाइन दिए ही कहाँ पर चली गई थी, भारत के अंदर चली गई थी। तो ये बात तो सही है कि रेजिग्नेशन letter किसी के पास में भी नहीं है। अगर किसी के मांगा जाए तो एक दूसरे की तरफ मुँह ताकने लगते हैं। तो Bangladesh के प्रधानमंत्री अभी भी Sheikh Hasina ही है।
किसकी बेसिस पर? कॉन्स्टिट्यूशन के बेसिस पर, संविधान के आधार पर। और संविधान का अगर उल्लंघन होता है तो कहीं ना कहीं Bangladesh के ऊपर एक सवाल निशान उठता है कि आपने संविधान का उल्लंघन किया कैसे। चलिए, आप लोग हमारे 100 डेज के चैलेंज को जरूर ज्वाइन कीजिएगा। वाकई में लाइफ चेंजिंग कोर्स और ऐसे कोर्सेज बहुत कम देखने को मिलते हैं। कई सदियों से ये कोर्सेज जो है वो सामने आते हैं, तो चैलेंज कूपन कोड यूज करके आप लोग जरूर जुड़िएगा। जीके जीएस का बैच है, वन डे एग्जाम्स के लिए जबरदस्त है। अभी हम लोग हिस्ट्री को शुरू कर चुके हैं, तो आप लोग उसको जरूर ज्वाइन कीजिएगा। चलिए मिलते हैं आप लोगों से अगले सेशन में, तब तक धन्यवाद, थैंक यू, जय हिंद।